अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे डबल एंट्री सिस्टम क्या है और साथ ही कुछ अन्य परिभाशाएं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको अकाउंटिंग की परिभाशा और उसके साथ ही कुछ अन्य परिभाशाइं बताई थी हम सभी जानते हैं कि पहले अकाउंटिंग मैन्यूली होती थी यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे और अब ये कंप्यूटर की साहता से होता है पर इसके मूलभूत तत्वों में कोई परिवर्दन नहीं हुआ है आईए पहले कुछ वीडियोस में हम समझ लेते हैं कि जो मैन्यूल अकाउंटिंग होती थी वो किस तरह होती थी साथ ही ये भी देख लेते हैं कि अकाउंटिंग कंप्यूटराइस्ट होने से क्या फर्क पड़ गया है व्यापार या व्यवसाय में जब भी कोई वित्ति यानि फेनेंशल ट्रांसेक्शन होते हैं तो उनका रिकॉर्ड रखने के लिए हमें उन्हें कहीं लिखना होता है संसार भर में इसके लिए अलग-अलग पथतियां हैं जिनमें सबसे महत्वपून और साइंटिफिकली प्रूवन है डबल एंट्री सिस्टम यानि दोहरा लेखा प्रणाली जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है इसमें प्रत्येक लेंदेन दो खातों को प्रप्धावित करता है एक खाता पाने वाला होता है और दूसरा खाता देने वाला होता है और इसमें प्रतेक लेंदिन के लिए समान राशी एक खाते के नामपक्ष यानि देविट साइट और दूसरे खाते में जमापक्ष यानि क्रेडिट साइट में लिखी जाती है जैसे हमने बैंक से 10,000 रुपे नगर निकाले अब यहाँ पर दो खाते प्रभावित हुए है नकद यानि कैश और बैंक इसके एंट्री इस प्रकार होगी चित्र में आप देख रहे हैं कि दो खाते प्रभावित हुए हैं जिसमें देने वाला बैंक अकाउंट है और पाने वाला कैश अकाउंट है और दोनों पक्षों में जो राशी लिखी गई है वो समान है एक खाते को debit किया गया है और एक खाते को credit किया गया है यहां आपके मन में तीन सवाल उठेंगे पहला खाता क्या होता है तो इसका जवाब हम आपको अगली वीडियो में विस्तार से देंगे दूसरा कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit होगा इसके कुछ नियम है जिनने हम आपको golden rules of accounting में आगे बताएंगे और तीसरा आप ये जो प्रारूप देख रहे हैं उसके बारे में हम आगे जर्नल के अंतरकत विस्तार से समझाएंगे यहां पहले हम इस lesson में उपयोग होने वाले technical शब्दों के अर्थ समझ लेते हैं रुपया उधार देती है रिंडाता या लेंदार यानि क्रैडिटर कहलाती है लेंदार को भविश्य में रिनी से धनराशी प्राप्त होना होती है संग्षेप में जब हम किसी से उधार माल खरीदते हैं तो वो हमारा क्रैडिटर कहलाता है उधारन के लिए पारस ने राहुल से 10,000 रुपय का माल उधार खरीदा यहां पारस की बुक्स में राहुल क्रैडिटर कहलाएगा अब हम समझते हैं देंदार यानि डेटर के बारे में वो व्यक्ति या संस्था जो किसी अन्ध्य व्यक्ति या संस्था से उधार माल या सेवाएं खरीदती है या रुपया उधार लेती है रिनी या देंदार यानि डेटर कहलाती है देंदार को भविष्य में एक निश्चित दिन यानि एक निश्चित अवधी के बाद पैसा चुकाना होता है संक्षेप में जब हम किसी को उधार माल बेचते हैं तो वो हमारा डेटर कहलाता है उधारन के लिए अनिल ने राज को 5000 रुपे का माल उधार बेचा यहां अनिल की बुक्स में राज डेटर कहलाएगा और राज की बुक्स में अनिल क्रेडिटर कहलाएगा अब हम समझते हैं पूंजी यानि कैपिटल के बारे में व्यापार का स्वामी यानि ओनर जो रुप्या माल या संपत्ति व्यापार में लगाता है उसे पुझी कहते हैं व्यापार में लाब होने पर पुझी पढ़ती है और हानी होने पर पुझी घटती है यहां एक बहुत महत्वपुन बात ध्यान रखें कि अकाउंटिंग में व व्यापार के लिए ओनर द्वारा लगाई गई पूंजी व्यापार के लिए कर्ज है उधारण के लिए विकास ने 20,000 रुपए नकद और 10,000 के माल से कपड़े का व्यापार प्रारंब किया तो ऐसी इस्थिती में उसकी व्यापार में लगी हुई इस पूंजी की राशी 30,000 रुपए होगी अब हम देखते हैं कि स्वामी यानि ओनर कौन होता है वो व्यक्ती या व्यक्तियों का समूँ जो व्यापार में आवश्यक पूंजी लगाते हैं व्यापार का संचालन करते हैं व्यापार की जोखिम सहन करते हैं तथा लाब और हानी के अधिकारी होते हैं व्यापार के स्वामी कहलाते हैं यदि किसी व्यापार का स्वामी या मालिक एक व्यक्ती है तो वह एका की व्यापारी यानि प्रॉपराइटर कहलाता है और यदि मालिक दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं, तो साजेदार यानि पार्टनर्स कहलाते हैं. पर यदि बहुत से लोग मिलकर संगठित रूप से कंपनी के रूप में कारे करते हैं, तो वे उस कंपनी के अंशधारी यानि शेयर होल्डर्स कहलाते हैं. अगली परिभाशा है आहरण यानि drawings व्यापार का स्वामी अपने निजी खर्च के लिए समय समय पर व्यापार में से जो रुपिया या माल निकालता है वो उसका आहरण या निजी खर्च कहलाता है उदारन के लिए यदि कोई व्यापारी दुकान के कैश में से अपने निजी खर्च के लिए 500 रुपए निकाल लेता है तो ये उसकी ड्रॉइंग्स कहलाएंगी संपत्ति यानि असिट्स व्यापार या व्यावसाई की ऐसी समस्त वस्तुएं जो व्यापार या व्यावसाई के संचालन में सहयक होती हैं और जिन पर व्यावसाई का स्वामित्व होता है संपत्ति कहलाती है ये दो प्रकार की होती है स्थाई संपत्तियां और चालू संपत्तियां स्थाई संपत्ती यानि Fixed Assets से आशे उन संपत्तियों से है जो व्यावसाय में दीर ककाल तक रखी जाने वाली होती हैं, यानि जिनका लाब व्यापार में कई वर्षों तक मिलता रहता है और जो पुना विक्रय के लिए नहीं होती हैं, उधारन के लिए जमीन, बिल्डिंग फरनीचर, कंप्यूटर, वाहन, मशीन, आदी और चालू संपत्ती से आशे उन संपत्तियों से है जो आम तोर पर एक वर्ष से कम समय में उप्योग की जाती हैं, यानि जो लंबे समय तक व्यापार में नहीं रहती हैं, जैसे नकदी या जिने आसानी से नकदी में बदला जा सके, जैसे देंदार, बेंक बलेंस, स्टॉक, इत्यादी. अब हम बात करते हैं दायत्व यानि लाइबिलिटीज की, वे सभे रिन या लोन जो व्यापार को आन्ने व्यक्तियों अथ्वा अपने स्वामी या स्वामियों को चुकाने होते हैं, दायत्व यानि लाइबि पुझी, डाइट्व से आशे ऐसी देंदारियों से हैं जिनका भुक्तान दीर्गकाल के पश्चात या व्यापार की समाप्ति पिर करना होता है जैसे दीर्ग कालिन रिंड, लॉंग टर्म लोन, पूंजी, बिल्डिंग या लेंट को गिरवी रखकर बैंक से लिया हुआ लॉंग टर्म लोन इत्यादी चालू दायत्व यानि करेंट लाइबिलिटी से आशय ऐसी देंदारियों से है जिनका भुकता निकट भविश्य में करना हो प्राय ये एक साल से कम समय में चुकाना होती हैं यानि ये अस्थाई होती हैं और व्यापार संचालन में घट्ती बढ़ती रहती हैं जैसे अल्पकालिन्रिन यानि शौट्टर्म लोन, लेंदार, बैंक लोन, सीसी लिमिट यानि कैश क्रेडिट लिमिट आदी अब हम बात करते हैं अदत्त व्याय की यानि आउटस्टेंडिंग एक्सपेंसिस की ऐसे समस्त व्याय जिनकी सेवाएं तो प्राप्त कर ली गई हैं परंतु उनके मूल्य का भुकतान अभी तक नहीं किया गया है जैसे कि वर्ष समाप्ति पर कर्मचारी की सालरी बाकी है या मकान मालिक का किराया बाकी है यानि देना है किन्तु दिया नहीं गया है तो वर्ष समाप्ति पर इसका प्रोविजन करना होगा इस तरह के प्रावधान को अदत्त व्याय कहते हैं अब हम बात करते हैं मुल्य रास यानि डेप्रिसियेशन की किसी वस्तु या संपत्ति के उप्योग से समय व्यतीत हो जाने पर मुल्यों में परिवर्दन से नश्ठ हो जाने या अन्य किसी कारण से जब समपत्ति के मुल्य में कमी आ जाती है तो इस मुल्य में होने वाली कमी को डेप्रिसियेशन कहते हैं उदारन के लिए हमारे पास कोई मशीन है और हम उसका लगातार उप्योग कर रहे हैं इस उप्योग से उसका मुल्य कम हो जाएगा मुल्य की यही कमी मुल्य रास या घिसारा या डेप्रिसियेशन कहलाती है अब हम समझ लेते हैं वित्तिय वर्ष यानि फैनेशल इयर को ये बारा मा की अवधी होती है जिसका हम लेखा जुखा प्रस्तुत करते हैं चुँकि ये अवधी 12 मा की होती है इसलिए एक वर्ष कहलाती है हमारे भारत में ये अवधी यानि वित्तिय वर्ष एक अप्रेल से प्रारंब होकर 31 मार्च को समाप्त होता है उदारण के लिए 1 अप्रेल 2020 से प्रारंभ होकर 31 मार्च 2021 को समाप्त होने वाली ये जो अवधी है या 12 महीने का सिरु समय है उसे एक financial year कहेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं जैसा कि हमने आपको इस वीडियो के आरंभ में बताया कि double entry system में हर लेंदेन दो खातों को प्रभावित करता है तो पहले हम ये समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति, विशेश, वस्तू, सेवा या आयवय इत्यादी से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे भी खाते के दो पक्ष होते हैं debit side यानि नाम पक्ष और credit side यानि जमा पक्ष debit side बाईं तरफ होता है और credit side दाईं तरफ होता है हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से एक लाख रुपए उधार लिये और टुकडों में उसे वापस चुका दिये देखिए राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा यहाँ आप देख सकते हैं जब हमें राम से रुपए प्राप्थ हुए हैं तो हमने उन्हें credit side में लिखा है और जब हमने राम को रुपए वापस किये हैं तो उन्हें debit side में लिखा है इस वीडियो में आपने जाना कि double entry system क्या है और कुछ अन्य परिभाश है इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि account कितनी प्रकार के होते हैं अन्हें कितनी प्रकार के बाद है